आपने देखा कि पठवा टोली के जो लोग हैं उनकी क्या अप एक शाय हैं सरकारों से पावलोन सेक्टर का ये हब है बिहार का मैंचेस्टर कहा जाता है लेकिन उसके बावजूद यहां पर लोगों को सरकारों की मदद का इंतिजार है बहुत कुछ बदला है लेकिन अभी बहुत सारे बदलाओ की उम्मीद बाकी है लेकिन समझना बहुत जरूरी है कि आफर ये पूरा प्रोसेस है क्या कैसे कपड़े यहां पर तयार होते हैं और ये समझे बिना आप इस काम की बारीकी को महसूस नहीं कर पाएंगे और आपको ये नहीं पता चल पाएगा कि आखिर कितना मेहनत लगती है इस पूरे प्रक्रिया को अंजाम देने में इसलिए हमाई साथ चचा है जो ये बताएंगे कि आफर कैसे प्रक्रिया शुरू होती है अच्छा आप बता रहे थे चचा कि यहां पर धागा आता है धागा कहां से आता है धागा पंजाब से आता है एवं साउट से आता है दोनों तरह से आता है जिस तरह से अब लेवूल मिलता है बजार के हिसाब से वहां से आता है उसके बात क्या करते हैं धागा को जो है इस पूरा यही जो है सो उसमें जाता है अगर आप समझ पाए हो तो मैं आपको बताओं कि जो धागा बाहर से मंगवाया जाता है वो इस तरीके से इसमें लपेटा जाता है मशीन में लगा करके और उसके बाद ये जो सामने आप देख रहे हैं ये जो सामने आप देख रहे हैं वहाँ पर इस धागे को इस तरह बीम में लपेटने का काम होता है ये बीम में लपेटा जा रहा है इस धागे को ताकि बाद में इसे कपड़ा बनाने का इस्तिमाल किया जा सकी यहाँ पर बनी हुई बीम है आप अगर देख पाए इस तरीके कुछ वाक्यों में समझा सकते हैं हमारे में मुंकिन नहीं है कि इसकी बारिकी को समझ पाएं कोशिश हमने की है कि इंडिया न्यूज के कैमरे की नजर से आप देखें कि पावलूम सेक्टर में लगे हुए पटवा टोली के लोग कितनी मेहनत करते हैं कई सालों से दश्चकों से मेहनत कर रहे हैं लेकिन क्या उस मेहनत का सही सिला इन लोगों को मिल रहा है इस सरकारों को जरूर को